फरवरी महीने के दूसरे सप्ताह में सोयाबीन के भाव में हल्की सी बढ़ोतरी हुई है। यह बढ़ोतरी सोयाबीन के अंतर्राष्ट्रीय तेजी आने से हुई है। इसका असर भारतीय बाजारों पर भी पड़ा है। मंडियों में सोयाबीन के भाव बढ़े हैं। हालांकि सोयाबीन अभी भी समर्थन मूल्य के आसपास ही बिक रहा है, किंतु अंतर्राष्ट्रीय वायदा बाजार में तेजी आने से सोयाबीन के भाव में जो गिरावट लंबे समय से बनी हुई थी, वह अब थम गई है। इधर अमेरिकी कृषि विभाग यूएसडीए वैश्विक उत्पादन रिपोर्ट जारी करने वाला है। यह रिपोर्ट फरवरी महीने के अंत में जारी होगी। इस रिपोर्ट के बाद ही सोयाबीन के भाव में स्थिरता आने की बात कही जा रही है। एक महीने बाद रबी सीजन शुरू हो जाएगा। गेहूं सहित अन्य रबी फसलों की जोरदार आवक होने लगेगी। sarson की आवक होने लगी है। इसके पहले सोयाबीन के भाव सितंबर से लेकर अब तक कम ही बने हुए हैं। ब्राजील का सोयाबीन निर्यात अनुमान भी निन्यानवे दशमलव तीन से घटाकर अट्ठानवे दशमलव एक मिलियन टन कर दिया गया। व्यापारियों के अनुसार चीन के लंबी छुट्टियों से वापस आने पर ही नई खरीदारी से मांग को समर्थन मिलेगा। इससे पहले चीन से मांग धीमी रहेगी। फरवरी में पाम तेल का सेंटीमेंट न्यूट्रल दिख रहा है और कीमतें सीमित दायरे में रहेगी। होली और रमजान से पहले भारत की मांग और चीन की ताज़ा खरीदारी से मार्च में पाम तेल मजबूत रहने का अनुमान है। सोयाबीन के भाव को लेकर जानकारों का कहना है कि निकट एक दो महीने के दौरान सोयाबीन के भाव में तेजी की संभावना नहीं है। मामूली तेजी हो सकती है, लेकिन इसमें स्थिरता होने की संभावना कम है। बाजार जानकार जून जुलाई महीने में सोयाबीन के भाव में तेजी आने की संभावना जता रहे हैं। Bureau report, Market Times TV.